So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे BHEL की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहां आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो वीडियो की शुरुआत BHEL में कहाँ पर हमें क्लोजिंग मिली, कैसे रिटर्न्स दिए उससे करेंगे। तो बिल्कुल लास्ट ट्रेडिंग सीजन स्टॉक ने काफ़ी अच्छी रैली बताई। मार्केट के साथ स्टॉक में भी बढ़त देखने को मिली। तीन सौ सोलह रुपये साठ पैसे के लेवल पर स्टॉक में क्लोजिंग हमें देखने को मिल जाती है। रिटर्न्स की बात करें तो पाँच रुपये के अराउंड राउंड स्टॉक बढ़ गया 1.62% के हिसाब से। और पिछले पाँच दिनों में अगर आप देखोगे तो स्टॉक में गिरावट भी हमें नजर आई थी। एक अपॉर्चुनिटी मिली थी जब स्टॉक 293 के अराउंड गया था, बट उसके बाद की जो रैली रही है वो काफ़ी शानदार रही है। कंटिन्यूसली स्टॉक बढ़ रहा है। पाँच दिनों में स्टॉक उन्नीस रुपये से ज़्यादा तक के रिटर्न दे चुका है। एक महीने में भी अगर आप देखोगे स्टॉक में गिरावट भी रही और स्टॉक में एक बढ़त भी देखने को हमें मिलती है। तो एक प्रॉपर अपसाइड डाउन मोमेंटम जो है स्टॉक में हमें देखने को यहाँ पर मिल जाते हैं। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं जिसकी वजह से स्टॉक में कल एक बड़ी रैली देखने को मिल सकती है, कल बड़े मोमेंटम्स यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो BHEL ने एक बड़ा ऑर्डर यहाँ पर रिसीव किया है। दस हज़ार करोड़ का प्रोजेक्ट इन्हें मिला है दामोदर वैली कॉरपोरेशन की ओर से, और बिल्कुल डीवीसी की ओर से ऑर्डर दिया गया। BHEL Bharat Heavy Electricals has secured a letter of intent LOE, LOI from Damodar Valley uh, Corporation DVC जिसे कहा कहा जाता है, uh, to construct to 800 megawatt thermal uh, power station in Koderma district. तो ये न्यूज़ पहले से चल रही थी, फाइनली लेटर यहाँ पर आ गया है लेटर ऑफ इंटेंट का। और दस हज़ार करोड़ का यहाँ पर अगर देखिए प्रोजेक्ट होगा, इसकी कॉस्ट दस हज़ार करोड़ होगी। 800 मेगावाट का थर्मल पावर स्टेशन प्रोजेक्ट ये रहने वाला है, तो एक बड़ी चीज़ है। BHEL's uh, scope of work includes supplying equipment such as boiler, turbines, generators and associate uh, auxiliaries along with electrical and CNI system. तो एक बड़े लेवल पे अगर देखिए इस प्रोजेक्ट के ऊपर काम किया जाएगा और बावन महीनों के अराउंड राउंड अगर देखिए इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने की पूरे पूरे यहाँ पर इनकी प्लानिंग है, तो एक बड़ी चीज़ है। और बिल्कुल यहाँ पे अगर देखें गवर्नमेंट का स्टॉक है BHEL और एक बड़ा प्रोजेक्ट देने मिला है। हाल ही में एनटीपीसी और BHEL को एक प्रोजेक्ट साथ में करने के लिए दिया गया था, वो भी 800 मेगावाट के अराउंड ही था। तो यहाँ पर अगर देखें कंटिन्यूसली इनमें प्रोजेक्ट मिल रहे हैं और स्टॉक के जो प्राइजेस है वो भी आगे बढ़ सकता है। अभी भी काफ़ी लोगों को ये ओवर वैल्यूड लगने लगता है, क्योंकि एक साल में अगर आप देखोगे तो स्टॉक सौ रुपये से सीधा तीन सौ रुपये के राउंड राउंड गया है। इसका हाल ही में हाई जो लगा था तीन सौ पैंतीस रुपये का लगा था। तो आप यही से अंदाज़ा लगा सकते हो। और स्टॉक अगर आप देखोगे कोविड के टाइम तो ये स्टॉक बीस तेईस रुपये के राउंड राउंड ही ट्रेड कर रहा था। फिर उसके बाद यहाँ पर एक बड़ी ग्रोथ आई है इस शेयर में। और वही अगर देखोगे ऊपर काफ़ी बड़े लेवल से स्टॉक नीचे भी आया, तीन सौ, तीन सौ नब्बे के लेवल से नीचे आया। तो यहाँ पर इन लेवल्स तक अगर जाता है तो यहाँ पर हमें आने वाले टाइम में इस पर्टिकुलर शेयर में एक बोनस के अनाउंसमेंट भी मिल सकते हैं। इन सब पॉइंट्स के ऊपर भी आप ध्यान दोगे। बट वही अगर देखे जाए तो यहाँ पर 9 अगस्त इसके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 9 अगस्त 2024 जो है कंपनी की ओर से अनाउंस किया गया था एक डिविडेंड का। यहाँ पर अगर देखा जाए कि डिविडेंड कंपनी की ओर से दिया गया था और डिविडेंड कितना था तो 25 पैसे का ये डिविडेंड था। 12.5% का फाइनल डिविडेंड कंपनी की ओर से यहाँ पर दिया गया था। तो फाइनल डिविडेंड की जो एक्स डिविडेंड डेट है वो है 9 अगस्त 2024। तो 9 अगस्त 2024 से पहले अगर आप बाय करते हो तो आपको बिल्कुल इस पर्टिकुलर शेयर में डिविडेंड का फ़ायदा यहाँ पर होगा ही होगा। और यहाँ पर अगर देखें 9 अगस्त आपको याद रखना है, क्या हमें आने वाले टाइम में बोनस मिलेगा या नहीं। तो बोनस से रिलेटेड अगर आप देखोगे, हाँ बिल्कुल ये BONUS SHARE रहा है, बट ज़्यादा बोनसेस कंपनी ने नहीं दिए हैं। यहाँ पर अगर देखिए एक लिमिटेड टाइम्स पर ही कंपनी की ओर से बोनस मिले हैं। स्टॉक में जब बढ़त आती है तो एक तरफा आती है और एग्जैक्टली जब भी स्टॉक ओवर वैल्यूड लगने लगता है कंपनी बोनस के अनाउंसमेंट यहाँ पर कर देती है। और एग्जैक्टली यहाँ पर अगर देखें पहली बार इसने 2007 में बोनस दिया था वन एस टू वन का, फिर 2017 में दिया था वन एस टू टू का, और कंपनी ने दो बार यहाँ पर बोनसेस के अनाउंसमेंट किए हैं। और वही अगर देखा जाए तो हाईली चांसेस है क्योंकि अभी भी जो स्टॉक का जो प्राइस है वो ओवर वैल्यूड यहाँ पर लगने लग गया है। ओवर वैल्यूड प्राइस है तो यहाँ पर हो सकता है कि आने वाले टाइम में हमें एक बोनस का अनाउंसमेंट भी देखने को मिल जाए। तो यहाँ पर देखना होगा कि आने वाले टाइम में बोनस हमें मिलता है या नहीं, बट स्टॉक का प्राइस ओवर वैल्यूड लग रहा है। अब बात करते हैं यहाँ पर अगर देखें इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स अनाउंस होने वाले हैं तो उसकी डेट क्या होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो Bharat Heavy Electricals in the exchange filing twenty three July informed versus that the meeting of the board of directors of company is scheduled on Wednesday. तो यहाँ पर 31 जुलाई 2024 बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की ओर से डेट कंसिडर की गई है इसके फाइनेंशियल रिजल्ट्स के लिए। तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें 31 जुलाई को इसके रिजल्ट्स अनाउंस हो गए। यहाँ पर जून जून एंड डेट के यहाँ पर जो भी इस तक के जो भी रिजल्ट्स रहेंगे क्वार्टर के, तो यहाँ पर उसके नंबर्स यहाँ पर अनाउंस किए जाने वाले हैं। तो इसके ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए।
बिल्कुल डेट आपको याद यहाँ पर रखनी है। और बिल्कुल यहाँ पे अगर देखें काफ़ी लोग स्टॉक में पॉजिटिव भी है, काफ़ी बड़े टारगेट्स इसमें मिले थे, मिले भी थे और शेयर जो है कंटिन्यूसली बढ़ रहा है। और लास्ट ईयर की अगर हम बात करें 2024 की, तो यहाँ पर कंपनी के खर्चे बढ़े थे। यहाँ पर अगर देखें इसके खर्चे सात हज़ार सात सौ चौरानवे करोड़ तक बढ़ गए थे, जबकि यहाँ पर अगर देखें एफ वाई ट्वेंटी थ्री की बात करें सात हज़ार चार सौ ग्यारह ही करोड़ थे। कंपनी अगर देखें इनकम यहाँ पर मार्जिनली बढ़ी थी, ज़्यादा नहीं। एफ वाई ट्वेंटी थ्री में आठ हज़ार तीन सौ अड़तीस करोड़ थी और अभी की बात कर ले एफ वाई ट्वेंटी फोर में तो आठ हज़ार चार सौ सोलह करोड़। और वही अगर देखा जाए ट्वेंटी फाइव परसेंट का एक प्रॉफिट में भी डिक्लाइन देखने को मिला था, बट अभी उम्मीद है कि स्टॉक में एक बढ़त देखने को मिले, एक तेज़ी देखने को मिले और अपना नया ऑल टाइम हाई भी यहाँ पर बताए। तो ये अब हमें चीज़ें, इन चीज़ों के ऊपर हमें ध्यान देना चाहिए। तो लेवल्स किस तरीके से काम कर रहा है, स्टॉक में लेवल्स काफ़ी हद तक मायने रखते हैं, तो लेवल्स के ऊपर भी हम एक बार ध्यान देंगे। तो हम आ जाते हैं BHEL के ऊपर। तो पहले तो हम फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर स्टॉक को डिस्कस कर लेते हैं कि फाइव मिनट टाइम फ्रेम पर क्या लेवल्स हैं। तो यहाँ पर अगर देखा जाए जो लेवल हमने डिस्कस किए थे उसके हिसाब से तो स्टॉक ने बेहतरीन रैली बताई। आ, शेयर में एक असेंडिंग टाइप ट्रायंगल के बारे में मैंने बताया था। यहाँ पर अगर देखें स्ट्रेट लाइन को काफ़ी हद तक इसने रिस्पेक्ट किया था, ठीक है, कि यहाँ पर एक प्रॉपर असेंडिंग टाइप ट्रायंगल बना था। यहाँ पर अगर मैं इस लेवल्स को मार्क करूँ तो ऊपर से रेजिस्टेंस से बनाता है, डाउन साइड की ओर से यहाँ पर सपोर्ट लेता है। तो बिल्कुल यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक असेंडिंग टाइप ट्रायंगल बन जाता है, जहाँ पर ऊपर से स्टॉक में रेजिस्टेंस मिले। यहाँ से आप देखो गिरावट रही, गिरावट रही, फिर अगेन गिरावट रही, डाउन साइड की ओर से सपोर्ट रहा, फिर सपोर्ट रहा, फिर सपोर्ट रहा। तो एक प्रॉपर अपसाइड डाउन मोमेंटम जो है स्टॉक में यहाँ पर देखने को हमें मिल जाते हैं। तो इसी अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते अगर आप देखो स्टॉक में एक अच्छा ब्रेकआउट भी मिला है, प्लस इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन पे अगर आप देखोगे तो एक सपोर्ट भी मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखिए डाउन साइड की ओर से स्टॉक में एक सपोर्ट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। मल्टीपल टाइम स्टॉक ने सपोर्ट लिया है और यहीं पर सपोर्ट लेके शेयर में एक अच्छी रैली देखने को हमें आगे भी मिल सकती है। और ऊपर से अगर आप देखोगे रेजिस्टेंस हमें देखने को मिला तो एक प्रॉपर असेंडिंग टाइप ट्रायंगल है। आफ्टर ब्रेकआउट स्टॉक में अगर देखें सस्टेन करके और एक अच्छी रैली देखने को हमें मिल सकती है और बड़े रिटर्न्स जो है स्टॉक में हमें देखने को मिल सकते हैं। और वही अगर देखा जाए जो ऊपर के लेवल्स है वो लेवल्स भी हमारे लिए काफ़ी हद तक आईएमपी है। वन आवर के टाइम फ्रेम पर भी अगर मैं आपको बताऊँ तो ये स्टॉक 320 321 रुपये तक जाने की कोशिश करेगा, क्योंकि 320 321 के लेवल्स है। ये शेयर यहाँ पर पहले गिरा है और यहाँ पर एक डबल टॉप इसने बनाया था। डबल टॉप के ब्रेकडाउन के बाद एक फॉल आया और डाउन साइड की ओर इसने सपोर्ट लिया था, क्योंकि यहाँ पर अगर देखिए मल्टीपल टाइम स्टॉक सपोर्ट लिया था। तो ये चीज़ें हमने पहले ही डिस्कस यहाँ पर कर ली थी। तो जैसे ही इसने सपोर्ट लिया वैसे ही रैली आई। तो अभी अगर देखिए जहाँ पर ये पहले रेजिस्टेंस फेस कर चुका है और जहाँ पर डबल टॉप का ब्रेकडाउन इसने दिया तो उस लेवल को ही ब्रेक करेगा ही करेगा और बड़े रिटर्न्स जो है स्टॉक में यहाँ से हमें देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे।
तो बिल्कुल आप यहाँ पर पॉजिटिव रह सकते हो। एज ए लॉन्ग टर्म के बेसिस पे स्टॉक में अच्छी रिटर्न्स, बेहतरीन रैलीज देखने को हमें यहाँ पर मिलेगी। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें जो है डिस्कस कर चुके हैं हम BHEL को लेकर इस वीडियो में। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो इनका एनालिसिस भी करना, साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। Thank you.